हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको घनमूल निकालना सिखाऊँगा बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं कल जो बता रहा था मैं, मतलब पिछली वीडियो में, तो लास्ट वाला जो स्टेप है समझ में नहीं आया था, ठीक है। सबसे पहले मैं घन बता देता हूँ, जो और संग और डिजिट वाले जो अलग अलग डिफरेंट अंकों वाली संख्या होती है उनका घन कैसे निकालते हैं। एक बार उस ट्रिक को देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले घन बताता हूँ, फिर घनमूल निकालना बताऊंगा बहुत ही आसान तरीके से। देखिए सबसे पहले हम्म, कोई भी संख्या ले लेते हैं। सपोज दैट हमने ले लिया थर्टी फोर, ठीक है। थर्टी फोर का क्यूब निकालना कैसे निकालेंगे, इसमें बताया था एक दो तीन चार अंक लिखने हैं हमें, ठीक है। इसका मतलब एक उसमें दो भी अंक आ सकते हैं, लेकिन हमें एक अंक मानते हैं जब हम जोड़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले कहते हैं पहले अंक का क्यूब, यानी तीन का क्यूब कितना, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, तीन का घन लिख लेंगे, ठीक है। फिर चार का घन लिखेंगे, चार चौक सोलह चौक चौंसठ, ठीक है। अब क्या करेंगे दूसरे स्टेप में, पहली वाला अंक कितना तीन, इसका स्क्वायर करेंगे कितना है तीन तिया नौ, उसकी मल्टीप्लाई अगले अंक में कर देंगे नेक्स्ट अंक में, तीन तिया नौ और नौ चौक छत्तीस। ध्यान से दोबारा देखो, तीन का स्क्वायर यानी पहले वाले अंक का स्क्वायर करके अगले वाले अंक से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री का स्क्वायर मल्टीप्लाई फोर यानी थ्री स्क्वायर मल्टीप्लाई फोर, तीन तिया नौ चौक छत्तीस। अब अगले स्टेप पर देखिए, अगले स्टेप में क्या है, दूसरे वाले अंक का स्क्वायर करके मल्टीप्लाई करेंगे पहले वाले अंक से, यानी चार का स्क्वायर करेंगे फिर तीन से उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। चार का स्क्वायर कितना हो गया, चार चौक सोलह, और सोलह में तीन से मल्टीप्लाई करेंगे सोलह तीन अड़तालीस, ठीक है। यहाँ क्रॉस कर देंगे, यहाँ क्रॉस कर देंगे, इनका दुगना लिख देंगे, छत्तीस का दुगना कितना होता है बहत्तर, अड़तालीस का छियानवे, ठीक है। अब इन्हें जोड़ो, चौंसठ का चार, एक ही अंक लिखना, बाकी हमें दहाई में पहुंचा देने जितने बचे, हासिल छः बचे। अब देखो नब्बे और चालीस एक सौ तीस, एक सौ तीस अड़तीस और छः एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस में छः जोड़ेंगे तो कितना आ गया एक सौ पचास, एक सौ पचास आया ना, एक सौ पचास की जीरो और हासिल बचे पंद्रह, यहाँ जाएंगे पंद्रह, ठीक है। नौ चौदह एक सौ तीस एक छत्तीस और चौदह छत्तीस, ठीक है। अब इन्हें जोड़ो, सत्तर तीस सौ, एक सौ पंद्रह छः इक्कीस एक सौ तेईस, कितना होगा ये एक सौ तेईस, एक सौ तेईस का तीन, कैरी कितना बचा बारह, बारह यहाँ लिख देंगे। अब बारह को जोड़ दो सत्ताईस में, बीस और दस तीस और नौ उनतालीस, ठीक है। इस तरीके से आंसर आ गया। अब चलते हैं घनमूल, ठीक है। घनमूल कैसे निकाल, अब घनमूल लेते हैं, ठीक है। घनमूल के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले हमें फिर से एक का घन एक, दो का घन आठ, तीन का घन सत्ताईस, चार का घन चौंसठ, पाँच का घन एक सौ पच्चीस, छः का घन दो सौ सोलह, सात का तीन सौ तैंतालीस, आठ का पाँच सौ बारह, नौ नौ के नौ का सात सौ उनतीस। ये देखना बस इकाई का अंक देखना, इसलिए लिखे मैंने ताकि इकाई का अंक पहचान सके, ठीक है। तो एक संख्या ले लेते हैं हम, जैसे ले ली हमने तेरह आठ सौ चौबीस, इसका हमें cube root निकालना, क्या निकालना, cube root. तो कैसे निकालेंगे, तीन का जोड़ा ले लेते हैं, ठीक है। देखो वर्गमूल निकालना सिखाया था तो हम क्या करते थे, सिर्फ दो अंकों का जोड़ा लेते थे। अब ये घनमूल है, तीन बार गुणा करते हैं ना घनमूल में, घात तीन होती है, तीन में से एक जोड़ा लेते हैं इसमें, ठीक है। अब देखिए क्या करना, लास्ट इसमें लास्ट डिजिट देखो कितने, फोर। अब हमें यहाँ देखने किसके क्यूब में फोर आती है, चौंसठ में ही तो चार आ रही है, इसका मतलब चार के क्यूब में आती है ना, एक चार के, चार का जो क्यूब होता है उसका इकाई, इकाई अंक चार होता। क्यूब में सबके इकाई अंक अलग अलग मिलेंगे, तो इसमें एक बार में उत्तर आ जाएगा, कंफर्म हो जाएगा एक बार में ही, बहुत आसान तरीके से, सबसे आसान तरीका, सबसे बेस्ट तरीका ये। तो देखो 824 में चार इकाई का अंक है, तो बताओ किसका घन हो सकता, चार का होता है ना बाद में चार अंक, तो यहाँ लिख देंगे चार, ठीक है, कोई दिक्कत। अब देखते हैं तेरह, अब हमारे पास बची तेरह। अब ये देखेंगे किसके क्यूब के पास बैठ रहा, किसके घन के घन से छोटा है, बड़ा नहीं लेंगे, इससे छोटा हो बेशक ले सकते हैं। कहाँ बैठ रहा है देखो, दो का कितना होता आठ, तीन का कितना होता सत्ताईस, तो सत्ताईस तो तेरह से ज़्यादा हो जाएगा। भाई तीन का घन कितना होता सत्ताईस, इसका मतलब तीन का स्क्वायर तो सत्ताईस जो है तीन का क्यूब है वो तो बड़ा हो गया, और दो का क्यूब इससे छोटा हो गया, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, छोटे वाले को लेंगे, जो अंक बाकी जो संख्या बचती है उसे देख लेंगे वो किसके घन के पास बैठ रहा है, कि दो का घन, तीन का घन, चार का घन, पाँच घन, किसके घन के पास बैठा हुआ है, ठीक है। तो उससे छोटा वाला ले लेंगे, तो दो का घन है तो यहाँ दो लिख देंगे, यही उत्तर आ जाएगा, सबसे बेस्ट तरीका उत्तर का, ठीक है। एक और क्वेश्चन बता रहा हूँ आसान सा, जैसे ये ले लिया पंद्रह छः सौ पच्चीस, ठीक है, इसका cube root निकाल लीजिए, ठीक है। कैसे करेंगे, छः सौ पच्चीस, तीन का ग्रुप बना लिया हमने तीन अंकों का, पाँच किसमें आता देखिए, पाँच में आता तो यहाँ पाँच लिख देंगे, बचा कितना पंद्रह। अब पंद्रह को देखो ये किसके उसमें आ रहा, ठीक है, आठ सत्ताईस, यानी तीन का क्यूब और दो के क्यूब से छोटा है ये, तीन क्यूब से, दो के क्यूब से तो बड़ा हो गया पंद्रह, तीन क्यूब से छोटा, तो ठीक है हम इस संख्या को लेंगे जो इस पंद्रह से छोटा, जिसका घन इस पंद्रह छोटा, उस संख्या को ले लेंगे पच्चीस। ये आ गया इसका आंसर। ठीक।